नमस्कार साथियों, the dignity के यूट्यूब चैनल पर मैं आशुतोष आप सभी का स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे और अपनी पढ़ाई में लगे होंगे। दोस्तों, वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय में बीएड को लेकर जो आपका मामला या याचिका जो है वो लगी हुई है और अभी तक जो है वो आपका मामला अभी अप टू डेट होता जा रहा है, लेकिन एक आपकी याचिका जो है क्लैरिफिकेशन के लिए, मतलब कि चीज़ों को स्पष्टीकरण किया जा सके, एक और याचिका आपकी जो है वो कल पब्लिश की गई थी या कहा जाए तो कल लगाई गई थी। उस याचिका में पूरी तरह से फैसला तो नहीं आ पाया, लेकिन दोनों पक्षों का, मतलब न्यायालय की तरफ से जो पक्ष है और आपका जो दलील दे रहे हैं या जिन्होंने अपील लगाई है, उसमें आपका जो है प्रशांत भूषण जी और आपका जो है अभिषेक मनु सिंघवी जो वकील हैं, इनकी चर्चाएं जो है वो चर्चाएं आपके लिए जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है कि आखिर किन मुद्दों पर यहाँ बहस हुई और आखिर बीएड वालों का भविष्य क्या होगा। क्या बीएड वाले जो ऑल इंडिया बीएड को लेकर आपका जो विवाद चल रहा है उस विवाद में कोई नया मोड़ आएगा, और क्या बीटीसी वालों के लिए जो आपका निर्णय आने वाला है क्या उनके फेवर में होगा या उनके अलावा किसी और को फायदा उससे होगा। तो इन सारे विषयों की चर्चा इस वीडियो में करेंगे और उम्मीद करता हूं आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेंगे। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आता है तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि आपका छोटा सा समर्थन जो है वो हमारे लिए बहुत ज्यादा आवश्यक है। दोस्तों, आपको बताते चले कि बीएड का विवाद कोई अभी का विवाद नहीं है। बीएड का विवाद जो है वो बहुत लंबे समय से चल रहा है और खासकर बीएड और बीटीसी या कहा जाए तो बीएड और डीएलएड जो है उसका विवाद सबसे ज्यादा खड़ा हो रहा है। अब उस विवाद के अंतर्गत क्या मेन पहलू है हम उसको देखेंगे और आप सभी विद्यार्थियों को बताना चाहेंगे कि आरपीएफ जो है कांस्टेबल और आरपीएफ का एसआई जो है उसका एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है और उस नोटिफिकेशन के अंतर्गत लगभग 2500 आपके जो पद है वो आपके आने वाले हैं। और इन 2500 पदों के लिए the dignity परिवार जो है आप सभी के लिए एक कोर्स लेकर आया है जिसकी फीस महज सिर्फ 499 रुपए रखी गई है। इसके अंतर्गत आपको लाइव क्लासेस मिलेगी, रिकॉर्डेड क्लासेस मिलेगी, पीडीएफ मिलेगी, टेस्ट सीरीज मिलेगी और सबसे इंपॉर्टेंट जो हमने एक प्रयास किया है वो प्रयास ये है कि हम 1-to-1 doubt session आपका रखेंगे। हर विद्यार्थी को 7 दिन का आपका टारगेट दिया जाएगा और जब वो 7 दिन का टारगेट कंप्लीट कर लेगा तो हर 7वें दिन आपका जो है संडे के दिन आपका जो है या रविवार के दिन टीचर जो है वो अवेलेबल होंगे, ऐप में लाइव होंगे और विद्यार्थियों से उन 7 दिनों में उन्होंने जो पढ़ा है उनसे जो प्रश्न बनते हैं वो पूछे जाएंगे और अगर विद्यार्थियों को वहां कोई डाउट है तो वो वहां पर उस प्रश्न को पुट कर सकते हैं, मैसेज के थ्रू आपका कमेंट सेक्शन के थ्रू बोल सकते हैं और वहां पर उनकी इन समस्या का निस्तारण करने का प्रयास किया जाएगा। तो ये एक छोटा सा प्रयास है, आप जाइए ऐप में चेक करिए, ऐप प्ले स्टोर पर अवेलेबल है the dignity के नाम से। ऐप पर जाकर जो है आप इस कोर्स को परचेस कर सकते हैं, डेमो देख सकते हैं और यदि आपको उचित लगता है कि जो कंटेंट है वो अप टू डेट है फिर आप परचेस।
चलिए अब विवाद की तरफ बढ़ते हैं। विवाद की अगर बात की जाए तो देखिए अभी जो ये नई अपील लगी है वो क्लैरिफिकेशन के लिए लगाई गई थी और इसमें दो वकील हायर किए गए थे, एक तो आपका जो है अभिषेक मनु सिंघवी जी और दूसरा प्रशांत, और दोनों काफी आपका जो है अगर देखा जाए तो सर्वोच्च न्यायालय में आपके कुछ वकील ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा चर्चा में रहते हैं और बहुत ज़्यादा आपका जो है याचिकाओं में उनका नाम आगे आता है और उनमें ये दो नाम सबसे ज़्यादा। इन दोनों के द्वारा जो है जो ये क्लैरिफिकेशन आपका जो याचिका लगाई गई वो याचिका जो है वो ऑल इंडिया जो बीएड मुद्दा है उसको लेकर थी, प्लस जो बिहार में आपका टीआरई फर्स्ट जो हुआ था उसमें जो बीएड वालों के जो रिजल्ट रोक दिए गए थे उससे संबंधित था, प्लस बिहार में जो 6 फेज आपका जो शिक्षक भर्ती हुई थी उससे संबंधित जो विद्यार्थी हैं उनके रिजल्ट को जो रोका गया उससे संबंधित आपका ये याचिका लगाई गई कि मामला जो चल रहा है उस मामले में थोड़ा और प्रकाश डाला जाए, थोड़ा स्पष्टीकरण किया जाए। अब आप सभी को बता दें कि ये जो नई याचिका है ये आपके दो न्यायाधीशों के बेंच में लगाई गई थी और वो जो दो न्यायाधीश थे आपके, अगर उन दोनों न्यायाधीशों की बात की जाए तो वो दोनों न्यायाधीश आपके जो है वो आपके अनिरुद्ध बोस और आपके जो है सुधांशु धूलिया, इनकी बेंच में आपका जो है इस क्लैरिफिकेशन आपका याचिका को लगाया गया, ठीक है। और कहा गया कि सर ये जो आपका बीएड वाला जो विवाद चल रहा है, इस विवाद में जो फैसला आया है 11 अगस्त 2023 को, अब उस पर यह विवाद चल रहा है कि ये जो फैसला है इसे पहले के समय से पूर्व प्रभावी न किया जाए, क्योंकि सर्वोच्च न्यायालय जो है वो उसे आपका पूर्व प्रभावी जो है करने के आपका जो है मंशा में है, या कहा जाए तो उनके द्वारा जो निर्णय दिया जा रहा है वो ये है कि भाई इसे जो है पहले से आपका क्या किया जाए, पहले की डेट से लागू किया जाए। वहीं जो अपील की जा रही है, अपील वालों का आपका जो है या आपके जो मनु सिंघवी जी जो है उनकी तरफ से ये बात रखी जा रही है कि देखिए जो आपके विद्यार्थी हैं जो 2018 में सिर्फ बिहार और यूपी की बात की जाए तो बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं जिनकी संख्या लाखों में है, जो 2010 से 2011 से शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं और फिर वो उनका जो है बड़ी मुश्किल से आपका जो है सिलेक्शन हुआ, उसके बाद वो एजुकेशन दे रहे हैं, क्वालिटी एजुकेशन दे रहे हैं, सब कुछ दे रहे हैं। भाई बीएड विद्यार्थी हैं तो स्वाभाविक बात है थोड़ा बहुत क्वालिटी तो जो है आप उनसे डिमांड कर ही सकते हैं। अब ऐसा तो है ही नहीं कि बिल्कुल उनके अंदर क्वालिटी नहीं है, तो क्वालिटी एजुकेशन दे रहे हैं, सब कुछ बढ़िया चल रहा है। अब अगर आप इसे आपका अगर देखा जाए तो समय से पहले या जिस दिन फैसला आया 11 अगस्त 2023 को, अगर आप इसे उस समय से पहले से प्रभावी करते हैं तो अब सबसे बड़ा विवाद खड़ा होगा कि आप इसे कब से लागू करेंगे, और उन विद्यार्थियों का जब से आप लागू करेंगे, मान लीजिए 2010 से लागू करते हैं, 2018 से लागू करते हैं, 2015 से लागू करते हैं, तो अगर आप उस समय से लागू करते हैं तो वो जो लाख, 1.5 लाख, 2 लाख जो शिक्षक अभी चयनित हो चुके हैं बीएड के अंतर्गत, अब उनके भविष्य का क्या होगा? भाई उनकी भी आजीविका उसी शिक्षा जो है या उसी शिक्षक आपकी पोस्ट से जुड़ी हुई है, तो न्यायालय को इस विषय पर भी नजर डालनी होगी। ये अभिषेक मनु सिंघवी जी जो है उनका कहना था कि भाई आप जो है इसे आप पहले, या न्यायालय को उन्होंने अपना जो है याचिका में कहा कि आप जो है इसे अगर पहले से लागू करेंगे तो आपको इस विषय पर भी ध्यान देना होगा। अब माननीय सर्वोच्च न्यायालय इस विषय पर ध्यान देंगे और वो आगे फैसले पर पता चलेगा। भाई पूरी तरह से स्पष्ट फैसला अभी तो आया नहीं है, लेकिन वो जब आगे आएगा तब उससे पता चलेगा, पहली बात। दूसरा, इनके द्वारा यह भी बताया गया कि भाई जो बीएड के आपके जो शिक्षक बने हैं वो अच्छी क्वालिटी दे रहे हैं, उनके अंदर अच्छा टैलेंट है और वो शिक्षा के लेवल को कितना बढ़ा रहे हैं, वो सभी तरह की बातें जो है अभिषेक मनु सिंघवी और प्रशांत भूषण जी द्वारा जो है वो वहां प्रस्तुत। अब इसके साथ साथ सर्वोच्च न्यायालय ने जो अपनी टिप्पणियां दी हैं, अभी हालांकि फैसला तो नहीं आया इस याचिका पर, लेकिन उन्होंने टिप्पणी की कि देखिए ये आपके जो बीएड वाले विद्यार्थी हैं इनके लिए ऑप्शन जो है, स्कोप जो है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है, मतलब 6 to 8 हो जाता है, 9 to 10 हो जाता है, 11 to 12 हो जाता है। लेकिन डीएलएड वाले जो हैं या बीटीसी वाले जो हैं उनके लिए सिर्फ 1 to 5 का ही ऑप्शन रहता है। तो अगर उनके पास सिर्फ 1 to 5 का ऑप्शन है और बीएड वालों के पास ये सारा ऑप्शन है, तो यदि हम बीएड वालों को आपका टीआरई में नहीं आने देते हैं तो इससे कोई इतनी बड़ी समस्या नहीं होगी। इस तरह की टिप्पणी जो है वो अभी आई है, हालांकि ऐसा कोई फैसला नहीं आया। ठीक है, वाद विवाद जो चल रहा था उसमें न्यायालय ने कहा कि भाई ये भी इस विषय को भी देखा जाए कि जो आपके डीएलएड वाले हैं उनके पास सिर्फ एक ऑप्शन रहता है और वो 1 से 5 का रहता है, जबकि बीएड वालों के पास बहुत सारे ऑप्शन रहते हैं। तो अगर यहाँ पर ऐसा कोई निर्णय आता है और उसे पहले से लागू भी किया जाता है तो बीएड के जो विद्यार्थी हैं उनके पास स्कोप बहुत सारे हैं, लेकिन बीटीसी वाले जो है उनके पास स्कोप जो है वो बहुत कम। ठीक है, अब इस पर फैसला आता, क्लैरिफिकेशन आपका जो ये याचिका लगी थी इस पर फैसला आता, उससे पहले जो है न्यायालय लंच ब्रेक पर चला गया और उसके बाद अभी तक कोई फैसला नहीं आया। ये याचिका कल लगी थी और ये सारी सुनवाई हुई थी और वीडियो जो है वो यूट्यूब पर आपका जो है अवेलेबल है, आप देख सकते हैं किस तरह से आपका जो है वहां पर संवाद चल रहा है। मेन मुद्दा यह है कि अभी भी विषय पूरी तरह से स्पष्ट नहीं है। विषय ये है कि अगर आप इसे पूर्व प्रभावी करते हैं और ऐसा कोई निर्णय देते हैं कि टीआरई से या कक्षा 1 से 5 जो है अगर आप उसे बीएड से या बीएड धारक जो है उन्हें आप यहाँ से बाहर करते हैं तो जो सेलेक्टेड स्टूडेंट है उनका क्या होगा, ठीक है। और अगर करते हैं तो उनके लिए कोई ऑप्शन है या नहीं। भाई आखिर आप एक नियुक्त व्यक्ति को जो शिक्षक चयनित हो चुका है, अब अगर आप उसे निकालते हैं तो वो कहाँ जाएगा? अब एक नियुक्ति के बाद वो सीधे एकदम रोड पर तो नहीं आ सकता। तो इस विषय पर भी आपका जो है पूरी तरह से आपका ध्यान देना पड़ेगा। दूसरी बात, बीटीसी का भी मुद्दा जो है उसे भी देखना पड़ेगा कि अगर उनके पास सिर्फ 1 से 5 का ऑप्शन है तो या तो आप ये जो आपका फैसला आया है 11 अगस्त 2023 वाला, आप उस डेट से प्रभावी करें, ऐसा जो है ये मेरा मानना है। बाकी निर्णय तो न्यायालय का होगा कि आपका जो है आप इसे अगर 11 अगस्त से भी लागू करते हैं तो भी विद्यार्थियों का नुकसान तो होगा, लेकिन उस मात्रा में नहीं होगा अगर आप इसे प्रभावी करते हैं पहले के समय से उसके कंपेयर। अगर आप पहले से कर देते तो फिर तो संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो बीएड वाले जो विद्यार्थी हैं उनका अभी जो है वो थोड़ा सा ये जो भविष्य है वो अधर में है। इसके साथ साथ सर्वोच्च न्यायालय द्वारा ये भी टिप्पणी की गई कि जो पेडागॉजी होती है या कहा जाए तो अध्ययन की या आपका जो बच्चों को सिखाने की जो विधियां हैं उस विधियों में अगर देखा जाए तो बीएड वाले थोड़ा कमजोर होते हैं, क्योंकि कक्षा 1 से 5 जो है वो विशेष प्रकार के बच्चे हैं भाई, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ही आपका वल्नरेबल है, या कहा जाए तो उन पर बहुत ज़्यादा विशेष ध्यान देना होता है। और ऐसा देखा गया है कि भाई आपके जो इससे बड़े बीएड वाले विद्यार्थी हैं, जो बीएड वाले शिक्षक हैं, उनके अंतर्गत इसकी थोड़ी सी कमी होती है। यहीं पर मनु सिंघवी जी ने बाकी सारी चीज़ों को क्लैरिफाई किया और ये भी बताया कि आपका जो ये बीएड वाले विद्यार्थी हैं जो बीएड में शिक्षक बनते हैं और जो टीजी आपका 1 to 5 वाले बीटीसी वाले आपके जो शिक्षक बनते हैं, दोनों सीटेट पास करके ही आते हैं। ऐसा नहीं है कि कोई एक सीटेट पास करता है दूसरा नहीं करता, दोनों सीटेट पास करते हैं। तो सीटेट में एलिजिबिलिटी लगभग लगभग दोनों की एक जैसी होती है, तो योग्यता लगभग लगभग एक जैसी होती है। और अगर ऐसा कोई विषय है जो बच्चों के अध्ययन से जुड़ा हुआ है, किसी विषय विशेष से जुड़ा हुआ है, तो इसका निराकरण ऐसे भी किया जा सकता है कि उन शिक्षकों को जो अभी तक नियुक्त हो चुके हैं उनको ये विशेष सेशन जो है वो दे दिया जाए। कई बार आप देखते हैं सरकारी तंत्र में ऐसा होता है कि विशेष प्रशिक्षण दिया जाता है, तो आप उन्हें भी दे सकते हैं। और उसके साथ साथ जो है 11 अगस्त के बाद से आप इस फैसले को लागू कर सकते हैं, ताकि आगे की जो भी पोस्टें हैं उसमें एकदम आपका जो है जल की तरह सारा मामला जो है वो एकदम क्लियर रहे कि हाँ भाई जो बीटीसी वाले हैं वो 1 से 5 की तरफ रहेंगे और जो बीएड वाले हैं वो आपका 6 से 8, 9 से 10 और 11 से 12। हालांकि बाकी सारा निर्णय सर्वोच्च न्यायालय का है, मैं सर्वोच्च न्यायालय पर टिप्पणी नहीं कर सकता, मैं या आप नहीं कर सकते, फैसला जो है वो उन्हीं को देना है। लेकिन जो अभी आपका ये याचिका लगी उसमें जो पॉइंट बाहर निकले वो आप तक पहुंचाना मेरा उद्देश्य था और एक प्रकार से मेरा धर्म भी था, ताकि आप इसे समझ सकें। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपने चैनल जो है वो सब्सक्राइब कर दिया होगा। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।